नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, आज मैं आपके लिए ozone layer depletion के बारे में बताऊंगा, एनर्जी एंड एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग। इसमें ozone layer क्या होती है, causes of ozone layer depletion and effects of ozone layer depletions. तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में पहली बार हैं, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। तो ozone layer, ozone layer एक लेयर होती है जो उपस्थित होती है स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर एंड एब्जॉर्ब करती है harmful ultraviolet radiations which come from the sun. जो हमारी सन से, सूर्य से निकल के अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस होती हैं, ये स्ट्रेटोस्फीयर से पास होते हुए ozone layer तक पहुंचती हैं। लेकिन ozone layer क्या करती है, जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हैं इसको एब्जॉर्ब कर लेती है और यह हमारे अर्थ तक नहीं आने देती है, मीन्स हम तक नहीं पहुंचने देती है। तो the ozone layer is important for humans and earth because it protect from this harmful ultraviolet radiations. हमारे जीवन काल में हमारे लिए ozone layer बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि ozone layer जो है हमारी पृथ्वी एंड ह्यूमंस के लिए बचा के रखती है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से। तो जैसे कि डायग्राम में आपको दिख रहा है, सन से जो रेज पास हो रही हैं, ये रेज हमारी स्ट्रेटोस्फीयर में पास होते हुए ozone layer तक पहुंचती हैं, लेकिन ozone layer इन अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को अवशोषित कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है और हम तक नहीं पहुंचने देता है। लेकिन ozone layer depletion का मतलब होता है कि जो हमारी ozone layer है, तो ozone layer की जो थिकनेस होती है, मोटाई होती है, ये हमारी धीरे-धीरे क्या हो रही है, थिन होती जा रही है, कम होती जा रही है। बीच-बीच में आपको दिख रहा है ozone layer में छोटा सा होल भी हो गया है, जिसके कारण कुछ अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस ये हमारी अर्थ तक पहुंचती हैं या ह्यू-, जो ह्यूमंस पे प्रभाव डालती हैं। तो मीन्स यहाँ पे जैसे कि आपको depletion का मीन्स मतलब है reducing the thickness of the ozone layer which is present in the upper atmosphere. जो वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में ऊपर ozone layer प्रेजेंट है, इस ozone layer का क्या हो रहा है, क्षरण हो रहा है, इसमें छोटे-छोटे से छिद्र हो गए हैं, जिसके कारण कुछ अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस इससे पास होते हुए हमारी अर्थ तक पहुंच जाती हैं और यह लेयर्स हमारे लिए बहुत ही हार्मफुल होती हैं। तो इसकी जो थिकनेस रिड्यूस हो रही है, इसमें जो छिद्र हो गया, होल है, इसकी साइज इंक्रीज हो रही है, जिसके कारण यह बहुत ही क्या होती है, ह्यूमंस एंड अर्थ के लिए हार्मफुल होती है। अब ये क्यों हो रहा है ऐसा, किस कारण से हो रहा है? तो इसमें जो काज हैं, Causes of ozone layer depletion means ozone परत विलोपन के कारण, मीन्स जो मेन काज है ozone layer depletion का, ये है ह्यूमन एक्टिविटी। मीन्स जो हमारी एक्टिविटी है, दिनचर्या है, रूटीन है, ये मेन मुख्य कारण होता है ozone layer depletion का। एंड ह्यूमन मेड केमिकल्स, और जो हम केमिकल्स बनाते हैं अलग-अलग उपयोग के लिए, that contains chlorine, means यह केमिकल्स भी क्या होते हैं, हार्मफुल होते हैं। जैसे these chemicals are known, known as ozone layer, sorry ozone depletion substance. In chemicals को हम ozone depletion सबस्टेंस के नाम से भी जानते हैं। The chlorofluorocarbons, जैसे कि आपने नाम सुना होगा, chlorofluorocarbons are the primary cause of the ozone layer depletion. Chlorofluorocarbon है ये ozone layer depletion का प्रथम कारण है, क्योंकि इसका उपयोग हम as a refrigerant, refrigeration and air conditioning system में करते हैं। तो जो हमारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन है या हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन हैं, these substance use as a refrigerant in refrigeration and air conditioning system. इसमें हम क्या करते हैं, इनका उपयोग करते हैं। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है, इसके कारण से जो हमारा केमिकल्स होते हैं ये निकल के हमारे ozone layer तक पहुँचते हैं रिएक्शंस के थ्रू, और जिसके कारण ozone layer पे प्रभाव डालते हैं, जिससे ozone layer में धीरे-धीरे जो छिद्र है, होल है, उसकी साइज क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। और इसकी साइज बढ़ने से दिक्कत ये है कि जो रेडिएशंस हैं वो बहुत सारी रेडिएशंस हमारी सन से जो रेज निकल रही हैं वो अर्थ तक पहुंचेंगी और हम तक पहुंचेंगी, तो हमारे लिए इससे काफ़ी बीमारी, कैंसर्स वगैरह भी होते हैं। The methyl bromide which is used in pesticides, methyl bromide है जिसका उपयोग पेस्टिसाइड में होता है, and methyl chloroform which used for making industrial solvents. Means जो मेथाइल क्लोरोफार्म होता है इसका उपयोग हम इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट में बनाने में करते हैं। आर आल्सो रिस्पॉन्सिबल, ये भी हमारे ozone layer डिप्लेक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। मीन्स इसके कारण भी हमारे ओजोन पे लेयर्स है जो उसकी थिकनेस कम हो रही है। अब दोस्तों effect of ozone layer depletions, जैसे कि इसके प्रभाव, तो सबसे पहले effect on human health means इसका जो इफेक्ट है ये किस पे पड़ता है, ह्यूमन हेल्थ के ऊपर, क्योंकि जो हमारा स्किन कैंसर होता है ये स्किन कैंसर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस। तो यह अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस जब आके हमारे स्किन पे पड़ती हैं तो इससे स्किन कैंसर की प्रॉब्लम होती है। सेकंड इफेक्ट ऑन प्लांट्स, हमारे जो प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं, इस पे भी अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस का प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण ये हमारे प्लांट्स में क्या नहीं होती, ग्रोथ नहीं होती है, बढ़ते नहीं है। थर्ड पॉइंट है effect on bio geochemical cycle. जो हमारी बायो जियोकेमिकल साइकिल है, जो हमारा पूरा इकोसिस्टम होता है, इस पे भी हमारे इन अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस हैं जो इसका प्रभाव पड़ता है, ओजोन डिप्लेक्शंस का प्रभाव पड़ता है। फोर्थ है इफेक्ट ऑन इकोसिस्टम। इसके कारण हमारा इकोसिस्टम है जो इन्वायरमेंटल सिस्टम होता है ये भी गड़बड़ाता है। इस पर रहने वाले हमारे एनिमल्स हो गए, पक्षी हो गए, इसके अलावा हमारे प्लांट्स हो गए, और साथ ही हम मेंस, ह्यूमंस, इन सभी पे बहुत ही बुरा प्रभाव है जो कि ओजोन डिप्लेक्शंस का पड़ता है। तो दोस्तों, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में ozone layer depletion से मतलब है कि हम यदि जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जिनका हम उपयोग करते हैं, यदि इसका उपयोग हम कम कर दें, इसके अलावा जो हमारे ग्लोबल वार्मिंग है, इसका ग्रीन हाउस इफेक्ट है, ये सारी चीज़ें हमारी इन्वायरमेंटल जो है इन्वायरमेंट इसको प्रभावित करती हैं। तो यदि हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन से यदि हम रिसेंटली बात करें तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को रिप्लेस कर रहे हैं किसमें, हाइड्रोकार्बन्स में। एंड हाइड्रोकार्बन्स जो होता है ये लेस हार्मफुल होता है as compare to chlorofluorocarbons. Carbon dioxide भी एक रेफ्रिजरेंट है, but carbon dioxide is responsible for global warming. तो ये दूसरे एक दूसरे से क्या होते हैं, रिलेटेड होते हैं। तो दोस्तों, यदि हम चाहते हैं कि जो ozone layer depletion से इसको कम किया जाए तो उसके लिए हमें जो हार्मफुल क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गया, मेथाइल हो गया, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हो गया, इसका उपयोग कम करना पड़ेगा या इसको हम ऐसे एलिमेंट्स में रिप्लेस करना होगा जिसके कारण हमारी ozone layer पे इसका प्रभाव ना पड़े। इस तरह से हम अपनी ozone layer depletion के लिए क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं, ozone layer को हम बचा सकते हैं। ओके दोस्तों, थैंक यू।